दर्शक इनके दीवाने हैं और क्यों ना हो, इतना खुल के खेलते हैं मानो हर बॉल पे छक्का मार देंगे। शॉट, गेंदबाज के पूरे अकड़ को चकनाचूर करती हुई छह रन। और दूसरे छोर पे भी तेज गेंदबाज को ही लाया जा रहा है। बल्लेबाज अपनी पहली गेंद की तैयारी करते हुए।
बॉल सीधा फील्डर के हाथ में, कोई रन नहीं।
डीप एक्स्ट्रा कवर पे फील्डर मौजूद। बहुत ही कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर की और अंपायर not out देते हुए। निराश लग रहे हैं वहां। मेरी माने तो अपने आप को खुशकिस्मत समझें जो अब भी क्रीज पे ही खड़े हैं। कोई फील्डर मौजूद नहीं वहां और गेंद सीमा रेखा के पार। फील्डिंग में परिवर्तन। इनके तो बल्ले से सिर्फ चौके और छक्के ही जा रहे हैं। चलिए देखते हैं अगली गेंद कहां मारेंगे।
पूरी तरह मिस किया वहां।
गेंद की दिशा को थोड़ा समझ के खेलना होगा यहां।
सीधा फील्डर के हाथ में, कोई रन नहीं।
जो मदद इस गेंदबाज को इस शोर से मिली है, जायज है कि ये उनका फेवरेट एंड होगा। खूबसूरत शॉट और चार रन। गेंदबाज के छक्के छुड़ाते हुए बॉल सीधे बाउंड्री रेखा के उस पार। फील्डिंग में परिवर्तन। इस आक्रामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूझबूझ और नियंत्रण के साथ गेंदबाजी करनी होगी यहां। उठा दिया है छह रन। जैसे ही बैट पे लगी थी कोई दो राय नहीं था, कोई संदेह नहीं था कि ये छह रन है। बहुत ही बढ़िया टाइमिंग।
और शॉट सिलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहाँ, लेकिन थोड़ा संभल के, लय में है, बड़ी पारी खेलने का पूरा मौका है, कहीं उसे गवा ना बैठे। हवा में उठा दिया है और ये छह रन। कोई मौका नहीं था वहां फील्डर के पास और वो सिर्फ बॉल को जाते हुए देख सकते थे।
बहुत ही बढ़िया तालमेल दोनों बल्लेबाजों के बीच, एक महत्वपूर्ण पारी बैटिंग टीम के लिए।
एक बार मारा है, क्या वो दोबारा मार पाएंगे? उठा के खेल दिया है, शानदार बल्लेबाजी और ये छह रन। बहुत ज्यादा रन दे चुके हैं इस ओवर में। ये एक अच्छे कप्तान की निशानी है कि वो अपने गेंदबाज को कॉन्फिडेंस दे रहे हैं बेहतर गेंदबाजी के लिए। ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहाँ, जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ऑफ his life. वाह क्या बात है। और ये बोल्ड, बेहतरीन गेंदबाजी,
निराश होकर पेविलियन की तरफ लौटते हुए।
बहुत ही बढ़िया गेंद, जितनी तारीफ करो उतनी ही कम है।